हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी हिंदी की एमसीक्यू सीरीज का 18 पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? इसका आंसर है वह। वह पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? इसका आंसर है निराला। निराला शब्द स्त्रीलिंग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द है। इसका आंसर है सारस। सारस पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द नहीं है। इसका आंसर है नकल। नकल स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन स्त्रीलिंग नहीं है? इसका आंसर है पानी। पानी स्त्रीलिंग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न अंकित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? इसका आंसर है दिन। दिन स्त्रीलिंग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? इसका आंसर है पुल्लिंग। दही पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग है? इसका आंसर है मृत्यु। मृत्यु शब्द स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा स्त्रीलिंग है? इसका आंसर है सूचना। सूचना शब्द स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? इसका आंसर है बुढ़ापा। बुढ़ापा पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द है। इसका आंसर है वह। वह शब्द पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन है, साधु का स्त्रीलिंग शब्द है। इसका आंसर है साध्वी। साधु का स्त्रीलिंग शब्द साध्वी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित इकारांत शब्दों में एक पुल्लिंग है, उसे चयनित कीजिए। इसका आंसर है पानी। पानी एक पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, मैं काम से जा रहा हूँ वाक्य में से कारक है। इसका आंसर है अपादान। अपादान कारक है। अगला क्वेश्चन है, किस समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक हैं? इसका आंसर है ऑप्शन है कौन, क्या, किसने। ये सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक है। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक में कौन विशेषण बनेगा? इसका आंसर है पुस्तकीय। पुस्तक में पुस्तकीय विशेषण बनेगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? इसका आंसर है संज्ञा। हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण संज्ञा के आधार पर होता है। अगला क्वेश्चन है, कारक के कितने भेद होते हैं? इसका आंसर है आठ। कारक के आठ भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया, उपरोक्त वाक्य कारक बताइए। इसका आंसर है कर्म कारक। इस वाक्य में कर्म कारक होगा। अगला क्वेश्चन है, को और के लिए किस कारक के चिन्ह है? इसका आंसर है संप्रदान कारक। को और के लिए संप्रदान कारक के चिन्ह है। अगला क्वेश्चन है, लड़का पेड़ से गिरा, उपरोक्त वाक्य में कारक बताइए। इसका आंसर है अपादान कारक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द है। इसका आंसर है बुढ़ापा। बुढ़ापा एक पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द अव्यय नहीं है? इसका आंसर है इधर। इधर शब्द अव्यय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पेड़ पर पद में कौन सा कारक है? इसका आंसर है अधिकरण कारक। अगला क्वेश्चन है, वह किताब फटी है में कौन सा विशेषण है? इसका आंसर है सार्वनामिक विशेषण। अगला क्वेश्चन है, वीर का स्त्रीलिंग है। इसका आंसर है वीरांगना। वीर का स्त्रीलिंग वीरांगना है। अगला क्वेश्चन है, बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है? इसका आंसर है भाववाचक संज्ञा। बुढ़ापा शब्द में भाववाचक संज्ञा है। अगला क्वेश्चन है, दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? इसका आंसर है दात्री। दाता शब्द का स्त्रीलिंग दात्री है। अगला क्वेश्चन है, निम्न शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। इसका आंसर है ऑप्शन है वाहन रूढ़, वाहन पर आरूढ़। अगला क्वेश्चन है, को से किस कारक चिन्ह का बोध होता है? इसका आंसर है कर्म कारक। को से कर्म कारक चिन्ह का बोध होता है। अगला क्वेश्चन है, हे राम तुम कहाँ हो वाक्य में कौन सा कारक है? इसका आंसर है संबोधन कारक। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में संज्ञा शब्दों की रूप रचना किस तीन इकाइयों से संबंधित नहीं है, वह विकल्प है। इसका आंसर है ऑप्शन डी स्वर। अगला क्वेश्चन है, आनी प्रत्यय से बनने वाले स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। इसका आंसर है लाला। अगला क्वेश्चन है, बनियाइन में कौन सा प्रत्यय लगा है? इसका आंसर है आइन। बनियाइन में आइन प्रत्यय लगा है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षिका शब्द क्या स्त्रीलिंग है? इसमें निहित प्रत्यय की पहचान करें। इसका आंसर है एका। शिक्षिका में एका प्रत्यय लगा है। अगला क्वेश्चन है, दर्शक शब्द के लिंग व प्रत्यय की पहचान करें। इसका आंसर है ऑप्शन सी पुल्लिंग और प्रत्यय अक है। अगला क्वेश्चन है, भवानी शब्द को पुल्लिंग में बदले। इसका आंसर है भव। भवानी शब्द का पुल्लिंग भव होगा। अगला क्वेश्चन है, बहुवचन में प्रयुक्त होने वाले शब्द हैं। इसका आंसर है उपर्युक्त सभी। प्राण, दर्शन और होश ये बहुवचन में प्रयुक्त होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से शब्द हमेशा एक वचन में प्रयुक्त होते हैं? इसका आंसर है उपर्युक्त सभी। सामान, सामग्री और जनता हमेशा एक वचन में प्रयुक्त होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में बहुवचन शब्द नहीं है। इसका आंसर है छाता। छाता बहुवचन शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन है, आकारांत शब्दों के अंतिम आ के स्थान पर ए प्रत्यय लगे शब्द से इतर शब्द की पहचान करें। इसका आंसर है कविताएं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में उभयलिंगी शब्द नहीं है। इसका आंसर है दही। दही पुल्लिंग शब्द है, यह उभयलिंगी शब्द नहीं है। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।